केदारनाथ मंदिर के शीतकालीन गद्दी स्थल ओंकारेश्वर मंदिर में हक-हकूकों को लेकर हो रहे विवाद के बीच केदारनाथ मंदिर के रावल ने एक विवादित बयान दिया है, जिसकी हर तरफ आलोचना हो रही है। आपको बता दें कि केदारनाथ के शीतकालीन गद्दी स्थल ओंकारेश्वर मंदिर उखीमठ में पिछले महीने कुछ अज्ञात व्यक्तियों के द्वारा मंदिर में ताम्रपक्ष रख दिया था, जिसके बाद मंदिर पर हक-हकूकों की जंग छिड़ी हुई है। ताम्रपत्रों के जरिए ओंकारेश्वर मंदिर पर कई गांव के हक-हकूकों को हवाला दिया गया है। वहीं केदारनाथ की डोली अपने शीतकालीन गद्दी स्थल ओंकारेश्वर मंदिर में आ रही है। ऐसे में भले ही विवाद बढ़ता देख प्रशासन ने आनन फानन में मंदिर में रखे गए सभी ताम्रपत्रों को हटा दिया हो, लेकिन केदारनाथ के रावल भीमाशंकर लिंग ने जो विवादित बयान दिया उसकी सोशल मीडिया में चौतरफा आलोचना हो रही है। दरअसल रावल भीमाशंकर लिंग ने कल कहा था कि अगर प्रशासन ताम्रपत्रों को नहीं हटाती है तो वे केदारनाथ की पंचमुखी डोली को मंदिर में प्रवेश नहीं करने देंगे।
शुद्धिकरण किया जाएगा, नहीं हुआ तो मंदिर में, मठ में जो केदारनाथ जी का डोली और रास्ते द्वार पर ही खड़ी होगा। जब तक इसका वो शुद्धिकरण नहीं होगा तब तक का बिठाने के लिए वो कोई इसका हमने अनुमति नहीं दी है।
हालांकि अब ताम्रपत्रों को प्रशासन ने अपने कब्जे में ले लिया। उधर मंदिर के अंदर ताम्रपत्र रखने वालों के खिलाफ पिछले ही महीने बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति ने पुलिस में नामजद रिपोर्ट दर्ज करा दी थी, लेकिन पुलिस ने भी इस मामले को ठंडे बस्ते में डाल दिया है। अब देखना होगा कि हक-हकूकों की इस लड़ाई में क्या नया मोड़ आता है। Punjab Kesari टीवी के लिए rudrapryag से भूपेंद्र भंडारी की रिपोर्ट।